गुजरात में पानी के लिए जो विशेज ग्रीड बनाए गए नहरों का जाल भी जाया गया उसका लाप अब करोन लोगों को हो रहा है यहां के लोगों के प्रयास राष्ट्रिय तरपर जल जीवन मिशन का भी आधार बने हैं देश में हर घर में पाईप से पानी पहुँचाना का अब्यान तेज गती से चल दा है सिर्फ सवा साल के भीतर इस अब्यान के तहट करीब करीब तीन करोड घरों तक पानी का पाईप पहुँचाया गया है यहां गुजरात में भी 80 प्रतिशत से अधिक गरों में नल से जल की सुविदा पहुँच रही चुकी है मुझे बताया गया है कि अगले कुछ समय में ही गुजरात के हर जिले में पाईप से पानी की सुविदा उपलब्द हो जाएगी भाई और भेनों पानी को घरों तक पहुँचाने के साथ साथ पानी के नए स्रोथ बनाना भी बहुत जरूरी है इसी लक्ष के साथ ही समंदर के खारे पानी को सुद्ध करके इस्तवाल करने की व्यापक योजना पर भी काम हो रहा है माडवी में तयार होने वाला डिसलिनेशन प्रांट नर्वदा ग्रीड साउनी नेटवर्क और वेस्ट वॉटर ट्रीटमेंट जैसे प्रयासों को और विस्तार देगा पानी सफाई का ये प्लांट जब तयार हो जाएगा तो इससे माडवी के अलावा मूंदरा, नखत्राना, लगपत और अबड़ासा के लाखों परिवारों को इसका लाब होगा इस प्लांट से इन छेत्र के करीब करें आठ लाग लोगों को रोज टोटल मिला करके दस करोल लीटर साब पानी की सप्लाई हो सकेगी एक और एक और लाब यह होगा कि सेंक्रों किलोमेटर दूर से यहां आ रहा नरुदा का पानी उसका भी हम जादा अच्छा सदुप्योग कर पाएंगे यह पानी कच के अन्य तालू का जैसे रापवर, भचाव, गांधिदाम और अंजार को सुचारू रुप से मिल सकेगा साथियों कच के अलावा दहेच, द्वारिका, भोगा, भावनगर, गीर सोमनाथ वहाँ पर भी ऐसे प्रोजेट्ट आने वाले में शुरू होने जा रहे हैं मुझे विश्वात है कि समंदर किनारे बसे दूसरे राज्यों को भी मांडवी का ये प्लांट नई प्रेना देगा, उन्हें प्रोजशाहित करेगा